हेलो doston, Ram Ram और शीतला माता की जय। तो आज हम इसी बारे में बात करेंगे कि जो भगवान में हमारी श्रद्धा होती है, जो विश्वास होता है, वो कहीं ना कहीं ज़रूर काम आता है। और ये शीतला माता का चमत्कार ही मानती हूँ मैं कि इतना बड़ा हादसा होने के बाद भी मेरे दोनों बच्चे और उनके मामा बच गए थे। तो दोस्तों, उस समय की बात है जब मेरी बेटी का लगन जा रहा था, 18 फरवरी की बात है। लगन 10 बजे लेके ये लोग यहाँ से चले। उसके बाद 11-12 बजे मैंने सोचा कि चलो एक फ़ोन कर लेते हैं। हम तो इधर डांस वांस कर रहे थे, ढोल वाले को रोक लिया था, सब मज़े कर रहे थे, बिल्कुल पता भी नहीं था कि ऐसा हादसा वहाँ हो गया है। तो जब मैंने फ़ोन करा तो इन्होंने तो नहीं बताया, फिर पर कुछ ऐसा लगा क्योंकि बोलने से पता चल ही जाता है कि कुछ कुछ हुआ है। फिर एक दूसरे जो दो एक दो थे उनको फ़ोन करा, फिर उन्होंने बताया कि गाड़ी का एक्सीडेंट हो गया और हम लोग यहाँ खड़े हैं। तो दोस्तों सही मानना, उस टाइम ऐसे ऐसे ख्याल मन में आते हैं कि क्या हो गया होगा, क्या हुआ होगा, क्योंकि जब अपन रहते नहीं, अपन सामने होते तो कोई बात नहीं, सब पता रहता है, लेकिन जब सामने नहीं रहते तो फिर क्या हुआ होगा ये कैसे जाने। तो उसके बाद फिर थोड़ी देर बाद वापस से फ़ोन लगाया, फिर उन्होंने कहा कुछ नहीं हुआ है, सिर्फ गाड़ी ख़राब हुई है और गाड़ी की फ़ोटो मैं आप लोगों को दिखाती हूँ। दोस्तों गाड़ी की हालत इतनी बुरी हो गई थी ना कि कोई कह नहीं सकता था कि उसमें जो बैठे हैं अंदर लोग वो बच जाएंगे। तो ये सब कहीं ना कहीं भगवान का, शीतला माता का, ये सब जो अपनी आस्था होती है वो कहीं ना कहीं ज़रूर काम आती है। तो इस तरह से फिर ये बच गए थे। और इनके बिल्कुल भी सिर्फ इसके मामा और बड़ी वाली बेटी जो आगे बैठे थे उनके सीट बेल्ट का एक ज़रा सा यहाँ पे स्क्रैच आया था और छोटे वाली बेटी के यहाँ पर थोड़ा सा लग गई थी। तो लेकिन किसी को पता नहीं चला शादी में, कैसे पता चलेगा, क्योंकि कुछ हुआ ही नहीं, कुछ होता तो पता चलता। सिर्फ गाड़ी ख़राब हुई थी और गाड़ी में जो सारे सामान थे, जो फलों की टोकरी वगैरह थी, वो सब बेकार हो गई थी। और गाड़ी पूरी टैंक भरा हुआ था पेट्रोल से, क्योंकि यहाँ से चले थे तो सोचा था कब पहुँचेंगे तो रास्ते में कहाँ भरवाएंगे, तो भरवा के चले थे ये लोग। इस तरह से गाड़ी में आग भी लग सकती थी, कुछ भी हो सकता था, लेकिन कुछ नहीं हुआ और पूरी शादी हो गई दोस्तों और किसी को पता नहीं चला, क्योंकि कुछ होता तो पता चलता। और जो छोटे वाली बेटी के यहाँ लगी थी तो वो तो पार्लर वाले ने इस तरह से ढकती कि वो दिखती नहीं थी पूरी शादी में, मेकअप से पूरा ढक दिया था उसको। तो दोस्तों मैं ये शीतला माता का चमत्कार ही मानती हूँ और भगवान को बहुत बहुत धन्यवाद देती हूँ कि उन्होंने हमारा कुछ भी नहीं बिगड़ने दिया, नहीं तो शादी रुक सकती थी, बेमन से शादी करते कुछ भी हो सकता था। क्योंकि जो गाड़ी की हालत देखी तो सब लोग चमत्कार ही मान रहे थे कि गाड़ी की हालत इतनी बेकार है कि इसके अंदर बैठे लोग कैसे बच गए। ये एक तरह से भगवान का ही चमत्कार है दोस्तों। इस बार भी जो shitala saptami निकली है उसकी पूजा कैसे की थी यही बताऊंगी इस video में दोस्तों। चलो चलते हैं पूजा करने।
इस समय रात के नौ बज रहे हैं। शाम का खाना होने के बाद मैंने सुबह शीतला माता की पूजा करने जाना था तो उसका भोग बनाना शुरू किया। इस समय पूड़ी, खीर, पुए बना रही हूँ। पुए का घोल मैंने दूध में गूंदा है, इससे पुए बहुत ही नरम बने थे। मैं पूड़ी में तेल का मोहन नहीं देती क्योंकि बहुत ज़्यादा तेल तेल हो जाता है तो पूड़ी मेरी थोड़ी कड़क हो जाती है। चुनमुन ने एक बार उसकी लल्ली दीदी के यहाँ खाई थी तो कह रही थी मम्मी वो बहुत अच्छी नरम थी, मैं कभी जाऊंगी तो ज़रूर पूछूंगी। लेकिन आज मैंने सोचा इसको भी दूध में गूंद के देखते हैं, तो नरम तो थी लेकिन उतनी नहीं थी। तो प्लीज़ मुझे बताना बिना तेल का मोन डाले क्या पूड़ी नरम रह सकती है क्या? तो इस तरह से मैंने देखो यहाँ पर ये आपको बता रही हूँ कि मैंने ये पुए वगैरह बना लिए थे। पुए बहुत अच्छे बने थे, दूसरे दिन तक भी बहुत अच्छे नरम थे, दूध में गूंदा था तो। और doston इस तरह से मैंने इन सबको कागज़ में रख दिया ताकि जो भी तेल हो तो और निकल जाए, क्योंकि वैसे ही हम लोग बहुत मोटे हैं तो और तेल खाएंगे तो ज़्यादा मोटे हो जाएंगे। इस तरह से देखो पूड़ी बन रही है। पूड़ी जब तक फूले नहीं तब तक मज़ा नहीं आता है। जब कच्चा तेल रहता है और अपन पूड़ी डाल देते हैं तो वो पूड़ी तो इतनी बेकार लगती है, और जब अच्छा रहता है, जब तेल गर्म हो जाता है तब पूड़ी निकालो, बहुत मज़ेदार पूड़ी निकलती है। गरम गरम खाओ तो और मज़ा आ जाता है। ये देखो मैंने कढ़ी भी बना ली थी, दूसरी तरफ मेरी खीर भी चढ़ी हुई थी। doston मैंने आपको जो अभी पूरा बताया कि किस तरह से हमारे लगन के टाइम ये गाड़ी का हादसा हुआ था, तो सही मानना doston उसके बाद से मेरी भगवान में और विश्वास बढ़ गया है कि यदि अपन अच्छे काम करते हैं तो भगवान हमें कहीं ना कहीं कैसे न कैसे ज़रूर बचा लेता है बुरे काम होने से। तो मन में बिल्कुल भी पाप नहीं रखना चाहिए। और देखो मेरी पूड़ियाँ कितनी अच्छी लग रही हैं, इनको मैंने <laughs> अंदर रख दिया है। तो एक बार तो मैंने ढक दिया, पर फिर सोचा ये ठंडी होंगी उसके बाद ढकूंगी, फिर तो गर्म ही रह जाएंगी सुबह तक। तो मैंने वापस इनको खोल दिया और तेल को ढक दिया है मैंने। और इसके बाद मैं अब पूजा की तैयारी करूँगी। तो चलिए doston पूजा की तैयारी करते हैं। और यहाँ पर मैंने सामान तो रात को ही निकाल कर रख लिया था, बस उसे मुझे थाली में सेट करना था क्योंकि काफ़ी सारा सामान हो जाता है आज के दिन। पुआ, पूड़ी, खीर और दही, राबड़ी और हल्दी, कुमकुम, चावल, मेहंदी और बिंदी का पत्ता और जो ये माला मैंने हाथ से बनाई थी। doston मुझे फूल लाकर हाथ से माला बनाना बहुत अच्छा लगता है। इससे अपन मूर्ति के हिसाब से छोटी बड़ी माला बना सकते हैं। और ये शंकर भगवान के लिए फूल ले लिए मैंने, ताकि भेरू जी माता जी की तो माला हो गई और शंकर भगवान को मैं फूल चढ़ा सकूं। तो इस तरह से ये दोनों थालियाँ हो गई। हालांकि मुझे पकड़ के ले जाने में बहुत दिक्कत हुई, मेरे पास फ़ोन भी था। तो ये सब सामान देखो मैं आपको बता रही हूँ, यही जो मैंने आपको बताया वो है ये पुआ पूड़ी। तो चलिए doston मंदिर चलते हैं शीतला माता की पूजा करने। मैं एक थाली पहले बाहर रख आई थी, फिर उसके बाद दूसरी थाली लेकर गई और उसमें थाली में चाबी भी थी। तो वहाँ पर पूजा करते टाइम बहुत ध्यान रखना पड़ा था मुझे कि कहीं कोई चीज़ रह न जाए। और doston आ गए हम माता जी के द्वारे पे। पंडिताइन जी सामान उठा उठा कर रख रही हैं।
पहले तो doston इतनी भीड़ पड़ती थी कि एक बार तो किसी ने मेरे ऊपर ही दही डाल दिया था। अब तो हर व्रत दो बार होता है, त्यौहार भी दो दो बार होते हैं, तो इतना ज़्यादा भीड़ नहीं रहती और आराम से पूजा होती है। पर मेरी समझ में नहीं आता, ये सब सामान इधर इनके पास ही रख देते हैं, सारा गंदा होता है। और ये भेरू जी महाराज हैं, मैंने तो पंडिताइन जी को पूरा पुआ पूड़ी जो भी था वो बस लगाकर और उनको दे दिया। ये देखो मैंने माता जी को नहला दिया, माला चढ़ा दी है और जो सारा सामान था वो मैंने इनको सूखा सूखा ही दे दिया, जो भी देना था वो, तो ताकि किसी के काम तो आए। और यहाँ पर अब पूजा हो गई है। ये देखो सुबह सुबह चिड़िया की कितनी अच्छी आवाज़।
हम्म, वही मैंने कहा।
हाँ, कोई गंदे नहीं हो खा लो तो काम कर जाए।
हाँ सही है।
सारा सामान देने के बाद, पूजा होने के बाद, माता जी भेरू जी को ढोक देने के बाद, अब हम लोग यहाँ पर जो मंदिर है शंकर भगवान का, मैंने आपको पहले कई बार बताया, वहाँ पर कीर्तन होते हैं। हम लोगों ने अभी जो होली का डांस किया था वो भी इसी मंदिर में हुआ था। तो अब हम आ गए मंदिर। ये देखो शिव परिवार बैठा हुआ है, कितना अच्छा लग रहा है। माता पार्वती, नंदी, ब्रह्मा विष्णु महेश और गणेश महाराज, इधर कान्हा जी हैं और इधर माता जी हैं। ये इधर मेन गेट है मंदिर का और बाहर एक तरफ माता जी और भेरू जी का चबूतरा है जहाँ भी पूजा करी थी अपन ने। उसके बाद इधर दूसरी तरफ होली जली थी यहाँ पर। और मेरी थाली में देखो चाबी भी रखी है। और ये कौन बहुत मुश्किल से काटा था क्योंकि मैं घर से काट के नहीं लाई। ये मीणा भाभी जी होली की पूजा कर रही हैं। इस बार हमारे तो doston आठ की होली थी क्योंकि जेठ जी का लड़का ख़त्म हो गया था, तो इस बार मैं आ नहीं पाई, नहीं तो हर बार आते हैं। तो इस बार मैंने यहाँ पर अब पूजा करी है और अभी देखा है कि हाँ यहाँ पर कैसी होली जली थी। तो ये देखो ऐसे खेत बना लेते हैं, उसके बाद वहाँ सफाई करके और पानी छिड़क के ये सारा सामान चढ़ा के, ये देखो इस तरह से सारा सामान चढ़ा रखा है सबने।
जो डोगरी की रात को बनाओ सुबह खाओ सुबह खाओ तो सारा गाँव वाला तो वो रोजाना गरम गरम ताज़ा खाओ कोई का तो हमेशा जो के हो गया डोगरी का जैसे हमेशा का ठंडो ही खाओ तो रात में बनाओ चे और सुबह खाओ तो और थोड़ा सो जो मंदिर का चबूतरा के चढ़ाई आओ और एकदम से जो का दलियो खत्म हो गयो दलियो का जो का अंदर तो माता जी को रूप आ गयो। तो अब भाई मारो भोग काल भोग कैसा लगाऊँगी कमू को माता जी का। तो दौड़ी ना जो गाँव नगरी में गई नगरी में गई ना तो जाता जाता तो जो रास्ता में जा रही थी गली में तो एक औरत है जो ऊपर काय काय गर्म पानी उसको ऊपर डाल दो ऊपर पानी पका रही होगी वहाँ निकल रही होगी। निकलते हुआ तो सारी दाल ही फफोला ही पड़ गया तो वहाँ से दौड़ के कैसे कहूँ तो ठंडो खाओ थी रात में ऊपर गर्म गर्म पानी डाल दो। तो वहाँ से भागी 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 जाता है तो जो कुम्हार को घर वो गद्दा बन रहे थे बाहर गद्दा था ना तो कभी कि कुमार मटका भी रखे थे तो वह तो बोला क्यों कुमार का घर में घुस गई ओ यो कहीं के डोकरी का सहाय का तो भाई तो भूखा तो मरी तू है ना रात तो बनाऊँ थी सुबह खाऊँ थी अंतर तो पूरी दाज थी तो मैं ठंडो करके मारो ताई का जो ना मटका भर भर कर रुको ताई डोकरी ते ठंडो कर ठंडो करता है वह कब कब मार तो ना जो दलियो दक मारता है का वो तो ठंडो बनाऊँ रात बनाऊँ सुबह खाऊँगी का। जो कभी तो दलियो दो का खाना दलियो देता है तो जो राबड़ी बनायो पोलियो बना कर अब उन्हें तो सब सब दूसरा दिन चलो शीतला माता पूजा जाओ मंदिर को। अब सब गांव की औरत सारे गाँव तो शीतला माता को बढ़िया गरम गरम बनाऊंगा गरम गरम चढ़ाऊंगा। जो वह तो चलो जो शीतला माता तो ना जो एक डोकरी को रूप बने तो वे कहता तो मैं इधर जा दूंगा है ना। तो क्या डोकरी आओ जा तुम्हारा टंडो चढ़ाओ चाहे टंडो ही खाओ चुको तो कम सही कर जितना मतलब जो सारे गांव में आग लागी। अब वहाँ डोकरी को गरीब बच गयो तो वे को पंचायत बिटानो वे का एक डोकरी का घर में आग कसन लागी मैं तो सबका आग लागी के घर में उस वजह से वे को मतलब चला जगह बारह महीना में एक बार माता जी को दन्ना हो तो तो बारह महीना ही ठंडो खाऊं छु। ये तो गरम गरम यहाँ तो माता जी भी गरम से पूजी चका वो तो ठंडा से पूजी चुका। जे भी घर को परिवार हो कोई भी हो औरत जाति सब माता जी की पूजा करनी चाहिए। बारह महीना में दिन आए सप्तमी के दिन बनाओ अष्टमी के दिन की पूजा करो तो माता जी।
बोल शीतला माता की जय।
जय। गणेश जी महाराज की भूख लाग की तो चलो जो सबका घर में पर अगर ना जैसे बच्चा बरोबर कर हमारी खीर बना तुम्हारा खीर बना संत नहीं जाओ तो वो कहीं का खीर बनाओ माँ तो सारो काम ही पड़े तो कहा जाके चल जा। फिर ऐसा करता सब जगह घूम गई वहाँ घूम के गणेश जी महाराज। अब एक डोकरी की डोकरी की तो मामा को मैं भूख लाग तो मैं कहना जो खीर बना दे मारे का और मैं को बना दूँ तो दूध और चावल तो मुँह लाई थी। अरे तारा तो चावल दूध से कायो को मारे के मारे तो टेंशन गाय भी से बंदी जो द्वारा उसे खा जे का पेट भर कर जो तो चलो बूस के बू का यो बालक बैठे थे एक ताई खीर बना कर खिला दीजिए तो फिर तो जाए। अब तो बैठे रहो गणेश जी महाराज के रूप बनकर। अब डोकरी उन्हें बू ने खीर बनाई खीर बनाता है चलो उन्हें सोची कि भाई मिट्टी वही कर लो तो चूल्हा के पाछे अच्छा से कुआड़ के पाछे बैठ गया तो चाकली उन्हें तो चाकली लोग भाई भाई कल खीर खा ले कटोरिया को आकर डोक मैं भाई खीर बना दी कहाँ कल भाई की लाज भाई कल खीर खा ले का ओग माँ कब लाग मारो तो भोग भाई तार भोग कसं लागतो तो बारह बेटी छे खीर तो अंदर चूल्हा पे बनी छे ओग ताई बुरा लगा दी को माँ तो भोग जाय मारो भोग लाग्यो बाकी खीर न काय करूँ भगोरो भर के खीर छे तो कैसे कर जगह अंदर से ना जगह सब पता जिमा दीजिए का खिला दीजिए तो कटोरा भर भर के बाहर फिर भी खीर तो खत्म न हुआ। अब एक खीर तो खत्म नहीं भी काय करूँ कैसे कर जगह कर जो चार कोना हो ना घर में तो खड्डो खोद के वहाँ गाड़ दीजिएगा।
तो खीर गाड़ दी गाड़ते वहाँ तो चंद वो तो ऐसा करके चल गयो। अब तो ये राजवाड़ा होती खूब हो गया खूब होता है कभी फिर भी खीर न बीती कभी ना काय करूँ का कसी कर काय करे कभी को तो गाय डंडा या सब सबको ताई खिला दे जैसा वो तो टाप तो बन गई और उसको तो डोग तो खूब में में ये आनंद हो गया। आनंद होता है मेरे को तो बासी बासना को भूख हो चुका है ना। पर जब भोग लगा तो सारी आयो राजी में जिस तरह की मैं खीर बनाऊँ तो उसका आनंद हो गया। तो ताई बुना तो उठी कर ली का खीर का कसा का तो।
भोग तो लगाए बापड़े।
रात फिर दोबारा खीर बनाई फिर उसका ताई कर भोग लगा
भोग तो लगा लगाए
भोग तो लगा दी और क्या
भोग लगाए भोग लगायो।
गोबर का लगाए बापड़े वाजे की का भूख लगे जी गणेश जी महाराज।
फिर फिर इतना जोरा गणेश जी महाराज फिर दोबारा खीर बनाई खीर बनाई फिर उसका भोग लगायो फिर गणेश जी महाराज के जब वो राजी हुए।
ऐसा कर जी ना यार आना खींच।
बोल गणेश जी महाराज की जय।
आज नाम तो यार।
तो कथा होने के बाद doston मैं तो आ रही थी, परंतु एक भाभी जी ने कहा जबकि मंदिर की आरती होती है तो मंदिर में पीठ दिखाकर नहीं जाते, तो हम आ गए हैं मंदिर। और यहाँ आ गई हूँ अब मैं मेन गेट पे, और यहाँ पर मैंने हल्दी के हाथी लगा दिए दोनों तरफ। और इस तरह से doston shitala माता की पूजा यहाँ पर समाप्त हुई और बहुत अच्छे से करी पूजा। हाँ, एक चीज़ थी जो मैं भूल गई थी, चने की दाल, बिल्कुल भी ध्यान नहीं रहा मुझे, लेकिन मैंने माफ़ी मांग ली। अब मैं क्या करूँ, बिल्कुल भी ध्यान नहीं रहा, दूसरे की लेके पूजा कर दी थी। तो और यहाँ पर मोली देखो, जरा सी देर हुई मुझे गए हुए, लेकिन मुझे थालियाँ भी नहीं लाने दी अंदर।
चलो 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 आजा आजा
और सीढ़ी पे मैंने थाली रखी। और इस तरह से मोली को जब तक प्यार ना करो तब तक वो अपने चिपकती ही रहती है।
मैं भीतर आजा चल चल आजा भीतर आजा भीतर आजा भीतर आजा भीतर आजा भीतर मेरा राजा बेटा।
तो मेरे हल्दी के हाथ थे, लेकिन फिर भी मैंने उससे प्यार करा। और यहाँ पर हम मोली, इसके कान नीचे हो जाते हैं जब प्यार आता है इसको किसी के ऊपर तो।
बस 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 बस। चलो।
और इसके बाद मैंने सोचा भगवान के दीपक लगा लिए जाएं अब, तो मैंने दीपक उतार भी लिए थे doston, लेकिन फिर लगा कि अभी तो बासेड़ा मतलब ठंडे की पूजा करके आए हैं अपन, और आते से ही फिर गरम दीपक, मतलब मुझे पता नहीं ऐसा लगा, तो मैंने दीपक निकाल तो लिए थे, लेकिन उसके थोड़ी देर बाद लगाए थे। और भगवान से बस ऐसे ही माफ़ी मांग ली थी। doston कई बार होता है कि दीपक नहीं लग पाता सुबह, तो मैं ऐसे ही भगवान से माफ़ी मांग लेती हूँ। और यहाँ पर भी देखो मैंने बस अब हाथ जोड़ लूँगी और भगवान से कहूँगी कि भगवान थोड़ी देर बाद लगाऊँगी अभी, क्योंकि अभी मैं ठंडे की पूजा करके आई हूँ। तो यहाँ पर देखो मैंने बस हाथ जोड़ लूँगी। कभी-कभी ऐसा हो तो अपने को इतना नहीं करना चाहिए, भगवान इतना भी नहीं ध्यान देते हैं, क्योंकि अपने मन में श्रद्धा होनी चाहिए बस। तो ये मैंने हाथ जोड़ ली भगवान के और थोड़ी देर बाद लगाए थे दीपक। और देखो यहाँ मोली मिक्कू, मिक्कू कम नहीं है, मोली के छेड़छाड़ करता है, उसके बाल खाता रहता है। एक दिन तो doston इसने इतने सारे बाल खा लिए कि इसके मुंह में फंस गए और इसको परेशानी हो रही थी, तो हमको लगा कुछ कुछ हो रहा है इसको, फिर हमने देखा तो इसके मुंह से निकाले। ओके doston, bye bye, thanks for watching doston।
फिर मिलते हैं अगली video में, ज़रूर पधारिएगा doston। शुक्रिया, धन्यवाद।